हेलो फ्रेंड, आज हमने ये आलू और मैदे से बहुत ही टेस्टी सी नाश्ता बना के रेडी की हूँ। तो इसको हमने कैसे बनाए हैं, चलिए इस रेसिपी को दिखाते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमने यहाँ पर चार एक आलू लिए हैं, उसको हमने ये पतले में ऐसे काट लिए हैं। इस तरह से इसको हमने काट के अच्छे से धो के साफ़ कर लिए हैं। तो देखिए, आप इस तरह से आलू काट करके इसका स्टफिंग बनाइए, बहुत अच्छे रहते हैं और खाने में उसका स्वाद ही बहुत अच्छा रहता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमने गैस पे ये ये कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें हमने थोड़ा सा ये तेल डाल लिए हैं। तो हमने दो चम्मच इसमें तेल डाल लिए हैं। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच ये जीरा डाल देंगे। छोटे चम्मच से हमने एक चम्मच जीरा डाल लिया है। अब इसे जीरा को लाल होने देंगे, उसके बाद ये कटे हुए आलू डाल देंगे। इस तरह से आलू फ्राई करके आप इसका आलू का स्टफिंग तैयार करिए, बहुत अच्छा रहता है। आप चाहे तो उबले हुए आलू का भी स्टफिंग तैयार कर सकते हैं। हम ये इस तरह से ही इसका स्टफिंग तैयार कर रहे हैं। तो देखिए, हमने आलू कढ़ाई में डाल दिए हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा आधा चम्मच ये हल्दी डाल देंगे और फिर इसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। और इस नमक डालने के बाद थोड़ा इसको हम ये चला लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा पकाएंगे, थोड़ा इसको हम पका लेंगे और आलू थोड़ा जब आधा पक जाएगा तो उसके बाद हम मसाले डालेंगे। तो थोड़ा देर के लिए इसको हमें पकने देना है। तो तो इसको हम थोड़ा देर के लिए ढककर पका लेंगे ताकि ये आलू थोड़ा आधा पक जाए। तब उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे कुछ। तो देखिए, आलू अच्छे से पक गए हैं आधा, और अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो एक चम्मच हम ये लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसमें हमने ये एक चम्मच ये मिक्स हुए मसाले हैं, जैसे गरम मसाला, चाट मसाला और धनिया पाउडर, सभी मसाले हैं। तो हमने ये सभी को एक ही चम्मच मिला लिए हैं और इसमें डाल दिए हैं एक चम्मच। अब इन सभी चीज़ों को मिलाते हुए अच्छे से इसको हम पका लेंगे और देखिए इस तरह से हमने पका लिए हैं। तो देखिए, हमारा ये आलू अच्छे से पक के तैयार हो गए हैं। अब इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। तो इस तरह से आप आलू फ्राई करिए, इसका इस तरह से स्टफिंग तैयार करिए, बहुत अच्छे रहते हैं और सौंधापन बहुत अच्छा ही टेस्टी आता है ये आलू ऐसे। तो देखिए अब तैयार हो गए हैं। अब इसको हम मैश कर लेंगे अच्छी तरह से, इसको हमें मसल लेना है।
तो देखिए हमने आलू को अच्छी तरह से मैश कर लिए हैं। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब हरा धनिया को हम आलू में अच्छे से मिला लेंगे। तो इसको हम अच्छे से मिला के रखेंगे साइड में। तो देखिए हमने आलू का स्टफिंग तैयार कर लिए हैं। अब इसको हम साइड में रखते हैं। तो चलिए दूसरे नेक्स्ट वीडियो की तरह। तो देखिए हमने ये मैदे लिए हैं, ये 200 ग्राम ये मैदे हैं। और मोयन के लिए हम इसमें दो चम्मच ऑयल डाल लेंगे। अब तेल डाल के इसको अच्छे से मैदे में मसल लेंगे। अब इसके इस मसल लेना है हमें। तो अब इसमें हम थोड़ा सा ये अजवाइन डाल देंगे, आधा चम्मच, और थोड़ा सा हल्का सा नमक डालेंगे। अब इन सब चीज़ों को हमें मिला लेना है। तो देखिए इस तरह से हमें मिला के चेक करेंगे। तो देखिए आटे अच्छे से ये मुट्ठी जैसा बंधा रहा है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक नरम सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेंगे। तो इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका आटा तैयार गूँथ लेंगे, आटा गूँथ लेंगे। तो देखिए हमने आटे गूँथ के तैयार कर लिए हैं। अब इसको हम थोड़ा ये आटे सॉफ्ट होने के लिए थोड़ा सा ये ऑयल लगा के ऊपर, गर्मी का सीज़न है तो ये आटे थोड़े क्रैक पड़ जाते हैं, आटे में सूख जाता है, इसलिए थोड़ा सा तेल लगा के इसको हम ढक करके रख देंगे दस मिनट के लिए। तो देखिए दस मिनट हो गए हैं, इसको हम चेक कर रहे हैं। तो देखिए हमारा आटा थोड़ा सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसको हम एक बार अच्छे से इसको मसल के गूँथ लेंगे। तो इसको हमें एक मिनट इसको ऐसे गूँथ लेना है ताकि हमारा ये आटा अच्छे से मुलायम और सॉफ्ट हो जाए। तो इसे हमें ऐसे एक मिनट ऐसे मसल लेना है। तो देखिए हमारा आटा तैयार हो, हो गए हैं। अब इसमें एक छोटा सा लोई तोड़ लेंगे। अब इसको हम एक रोटी जैसा बेल लेंगे। तो सूखे आटे लगाकर हम रोटी के जैसा पतला बेल लेंगे। तो फ्रेंड आप चाहे तो ये गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं। तो हमने ये मैदे से बनाए हैं, आप चाहे तो गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं। तो देखिए हमने रोटी ये पतला सा बेल के तैयार कर ली है। अब जो आलू का स्टफिंग है उसको लगाएंगे। तो पहले हम चाकू से ऐसे बीच में थोड़ा सा ये होल कर लेंगे। अब ये आलू का जो स्टफिंग है तो साइड में रखेंगे, थोड़ा बीच में हम छोड़ देंगे और साइड में भी ऐसा स्टफिंग नहीं रखेंगे, खाली बीच में थोड़ा सा इसका आलू का स्टफिंग रखेंगे। ऐसे चारों तरफ हमें ऐसे फैला लेना है।
तो देखिए हमने ये रोटी पे ये, ये आलू का स्टफिंग चारों तरफ है ऐसे फैला लिए हैं। तो देखिए हमने बीच में थोड़ा छोड़ दिए हैं और साइड में भी। अब ये साइड में थोड़ा सा ये पानी लगा लेंगे। आप चाहे तो ये मैदे का घोल बना के लगा सकते हैं। तो हम पानी का ही यूज कर रहे हैं और बीच में भी ऐसे पानी लगा देंगे। इससे क्या रहता है कि ये पानी लगाने से ये जो स्टफिंग है आलू का नहीं निकलेंगे और बंद करके ऐसे करेंगे तो ये इसका स्टफिंग नहीं निकलेंगे। तो हम चारों तरफ और बीच में पानी लगा देंगे। अब हम ये चाकू की मदद से इसे चारों तरफ ऐसे कट कर लेंगे। तो हमें इस तरह से हम काट लेंगे। तो हम इस तरह से आप काट लीजिए। तो देखिए हमने चारों तरफ ऐसे कटिंग कर ली है। अब ये क्या करेंगे, ऐसे साइड में ऐसे मोड़ते हुए कोने की तरफ लाएंगे और ऐसे मोड़ देंगे। तो देखिए इस तरह से हमें बना लेना है। तो देखिए हमारा इस तरह से बना के रेडी कीजिए, बहुत ही अच्छे रहते हैं। तो देखिए दोबारा हम बना के दिखा रहे हैं। तो देखिए ऊपर की तरफ ले जाके नीचे ऐसे घुमा दीजिए। तो देखिए इस तरह से बनाइए, बहुत अच्छे रहते हैं। तो देखिए हमने सभी को बना के तैयार कर लिए हैं आलू का स्प्रिंग रोल। तो देखिए अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो चलिए इसको तल लेते हैं। तो हमने गैस पे ही पहले ही तेल गरम कर लिए हैं, कढ़ाई में डाल के तेल। अब तेल हमारा गरम हो गया है। अब जो हम आलू का स्प्रिंग रोल बनाए हैं एक एक करके डाल देंगे। अब इसको अलटते पलटते अच्छे से सुनहरा तक ये लाल कर लेंगे। अच्छे से इसको गोल्डन ब्राउन तक अच्छे से पका लेंगे। तो हमें चलाते हुए इसको पका लेंगे। तो देखिए इस तरह से लाल हो गए हैं और ये हमारे पक्के रेडी हो गए हैं। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, ये हमारा रेडी हो गए हैं aloo spring roll. तो देखिए फ्रेंड कितना अच्छा दिख रहा है, उतना खाने में भी टेस्टी रहता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए हमने ये प्लेट में निकाल लिए हैं। आप इसको ज़रूर बनाइएगा, बहुत खाने में अच्छे रहते हैं। इस रेसिपी को आप चाहे किसी भी चटनी के साथ खाइए, चाहे मीठी चटनी या तीखी चटनी के साथ खाइए, बहुत टेस्टी रहते हैं। अगर फ्रेंड मेरा ये रेसिपी आपको देख के पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.